हेलो स्टूडेंट्स, आज की प्रश्नोत्तरी विशेष करके डेडिकेटेड है बाल विकास के ऊपर, यानी कि चाइल्ड डेवलपमेंट के ऊपर। और आज हम लोग एक ही सीरीज़ के यानी कि वृद्धि तथा विकास के टॉपिक से ही जो है वो कुछ प्रश्नों को लेने का प्रयास करेंगे प्रश्नोत्तरी में। और मैं आपको बता दूं, ये आज के जो प्रश्न हैं चूंकि बाल विकास से संबंधित है, चाइल्ड डेवलपमेंट से संबंधित है और ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से संबंधित है, तो जो ये प्रश्न है, ये प्रश्न ना सिर्फ गृह विज्ञान विषय के अंतर्गत बाल विकास वाले स्टूडेंट्स को बेनिफिट देंगे, बल्कि जितने भी विद्यार्थी हैं जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं हेतु शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं, टीचर्स की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी जहाँ पे भी साइकोलॉजी वाला सेक्शन उनके कोर्स में इन्वॉल्व है, अर्थात बाल मनोविज्ञान वाला यूनिट जो है यदि आपके सिलेबस में है, तो ये प्रश्न कहीं ना कहीं आपके वहाँ उस पर्टिकुलर प्रतियोगी परीक्षा के लिए भी जो है लाभदायक होंगे। जैसे अगर आप स्कूल व्याख्याता आरपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप इन प्रश्नों से लाभ ले सकते हैं। यदि आप REET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये प्रश्न लाभदायक होंगे। यदि आप उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार या किसी भी स्टेट में जो है पीजीटी, टीजीटी या फिर आप पीआरटी की तैयारी कर रहे हैं जहाँ पे साइकोलॉजी से संबंधित जो है वो प्रश्न पूछे जाते हैं, तो वहाँ पे भी आप इन प्रश्नों को अच्छे तरीके से सॉल्व करके इनका लाभ ले सकते हैं। तो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट यानी कि वृद्धि और विकास टॉपिक से जो है आज के ये प्रश्न हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं प्रश्नों को सॉल्व करना, प्रश्नों को देखना। देखिए, जो सबसे पहला प्रश्न है, इस प्रश्न में कहा गया है, पूछा गया है, वृद्धि का अर्थ है। जो ग्रोथ होता है, ग्रोथ की मीनिंग क्या होती है, वृद्धि का अर्थ क्या होता है। ऑप्शन है हमारे पास आंतरिक तथा बाह्य अंगों का बढ़ना। हम बाल विकास के संदर्भ में इन प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं, किसी और संदर्भ में, किसी और परिप्रेक्ष्य में हमें इसको कनेक्ट नहीं करना है। आप केवल और केवल चाइल्ड साइकोलॉजी या फिर चाइल्ड डेवलपमेंट में ही जो है आप इस पर्टिकुलर पॉइंट को देखें। तो वृद्धि का अर्थ चाइल्ड डेवलपमेंट या चाइल्ड साइकोलॉजी के अंदर क्या होता है, आंतरिक तथा बाह्य अंगों का बढ़ना। दूसरा ऑप्शन है हमारे पास केवल बाह्य अंगों का बढ़ना। तीसरा ऑप्शन है केवल आंतरिक अंगों का बढ़ना और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो जब हम वृद्धि की बात करते हैं, जब हम ग्रोथ की बात करते हैं, तो जब चाइल्ड डेवलपमेंट के अंदर आते हैं और किसी बच्चे को हम लोग देखते हैं या बालक के बारे में हम लोग अध्ययन करने का प्रयास करते हैं, तो वृद्धि के अंदर हम लोग उन सभी तथ्यों को इन्वॉल्व करते हैं, उन सभी तथ्यों को समझने का प्रयास करते हैं जिनमें हमें उसके अंदर परिवर्तन जो है वो परिलक्षित होते हैं। तो ये परिवर्तन हमें आंतरिक रूप से भी जो है वो परिलक्षित होते हैं और ये परिवर्तन हमें उसके बाह्य अंगों में भी परिलक्षित होते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल और केवल बाहरी भाग जो है वो शरीर के बढ़े जा रहे हैं और अंदर के जो है वो शारीरिक पोर्शन, शारीरिक भाग जो है वो उनकी स्थिति यथावत है। नहीं, ऐसा नहीं है।
उनकी स्थितियों में भी परिवर्तन होता है, उनकी आकारिकी में भी परिवर्तन होता है, उनकी क्रियाशीलताओं में भी परिवर्तन होता है। तो आंतरिक तथा बाह्य दोनों ही अंगों में जो है वो साथ-साथ परिवर्तन होते हैं और इसी परिवर्तन को बाल विकास या बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत वृद्धि कहा जाता है। तो आंसर हमारा क्या करेक्ट होगा? आंतरिक तथा बाह्य अंगों का बढ़ना। ये ऑप्शन इस प्रश्न के लिए जो है वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट आइए दूसरे प्रश्न पे आते हैं हम लोग। दूसरा प्रश्न देखते हैं। देखें दूसरा प्रश्न है, विकास में होने वाले परिवर्तन होते हैं। पहले हमने जो है जो प्रश्न लिया था वो वृद्धि से हमने उठाया था, यानी कि ग्रोथ के विषय में हम लोगों ने पढ़ा। अब हम डेवलपमेंट के विषय में पढ़ेंगे। जो विकास होता है, विकास में होने वाले परिवर्तन होते हैं, जो विकासात्मक प्रक्रियाएं होती हैं, ओवरऑल जब हम लोग डेवलपमेंट की बात करते हैं तो उस समय पे क्या-क्या परिवर्तन होते हैं किसी बालक के अंतर्गत। सबसे पहला ऑप्शन है रचनात्मक तथा विनाशात्मक, दूसरा ऑप्शन है केवल रचनात्मक, तीसरा ऑप्शन है केवल विनाशात्मक और चौथा ऑप्शन है शारीरिक। तो हम लोग विकास में होने वाले परिवर्तनों में होते हैं। देखिए अगर हम लोग अलग-अलग इसको देखने का प्रयास करें तो रचनात्मक परिवर्तन भी जो है वो देखने को मिलता है, विनाशात्मक परिवर्तन भी जो है बालक के अंदर देखने को मिलता है और साथ ही साथ शारीरिक परिवर्तन भी जो है उसके अंदर दिखता है। लेकिन हमें चूंकि एक ही ऑप्शन जो है इसमें चूज करना है, चार में से किसी एक ही ऑप्शन को रखना है। यदि ये तीनों लिख करके एक चौथा ऑप्शन आता है कि इनमें से सभी सत्य हैं तो हम उन सभी को जो है सिलेक्ट कर लेते या उस एक पर्टिकुलर ऑप्शन को सिलेक्ट करते और ये सभी क्या हो जाते, सत्य होते। लेकिन इस प्रश्न में इस तरीके का कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है और हमारे को इनमें से जो है अप्रोप्रिएट आंसर को चूज करना है या अप्रोप्रिएट आंसर का चयन करना है। तो उसके हिसाब से जब ये तीनों सत्य हो रहे हैं तो तीनों सत्य के आसपास यदि हम पहला ऑप्शन देखें रचनात्मक तथा विनाशात्मक परिवर्तन, तो ये परिवर्तन जो है वो कहीं ना कहीं सत्य होगा क्योंकि इनमें जो है दो तथ्य हमारे एक साथ आ गए। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ए होगा। प्रश्न है कि विकास में होने वाले परिवर्तन कैसे होते हैं, तो आंसर हमारा आएगा रचनात्मक तथा विनाशात्मक दोनों ही प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट तीसरे प्रश्न पे आते हैं हम लोग, थर्ड क्वेश्चन। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, फैक्ट पे आधारित है, लेकिन इस तरीके के प्रश्न जो है परीक्षाओं में कई बार पूछे गए हैं। ये प्रश्न कई बार परीक्षा में आया हुआ है। विकास के क्षेत्र होते हैं, जो डेवलपमेंट का एरिया होता है वो क्या है, एरिया ऑफ डेवलपमेंट जो है वो किन से मिलकर के बना है, या विकास के क्षेत्र में इनमें से क्या-क्या समाहित होते हैं या इनमें से क्या-क्या पॉइंट्स हम लोग जोड़ते हैं। तो पहला आ रहा है शारीरिक, ठीक है, विकास के क्षेत्र होते हैं शारीरिक, जो बच्चे का, जो बालक का जो डेवलपमेंट होता है, जो उसका विकास होता है, किस भाग में होता है, किस रूप में होता है, तो शारीरिक रूप में होता है। ठीक है, उसका जो विकास है वो शारीरिक होता है, शारीरिक क्षेत्र में उसका विकास होता है। मानसिक क्षेत्र में, जी हाँ, विकास जो है वो उसका मानसिक क्षेत्र में होता है। जिस प्रपोर्शन, जिस वॉल्यूम में अवस्थाओं के अनुसार शारीरिक रूप में होता है, ठीक उसी तरीके से उसी प्रपोर्शन में, उसी वॉल्यूम में और उसकी पर्टिकुलर अवस्था के अकॉर्डिंग जो है वो मानसिक भी होता है। और कहीं ना कहीं जो है वो विकास का क्षेत्र बच्चे का, बालक का जो है वो सामाजिक भी होता है। तो ये तीनों ही ऑप्शन क्या है, करेक्ट हैं। और हमारे पास जो है लास्ट ऑप्शन आया है उपर्युक्त सभी, यानी कि ऊपर के सभी जो है वो आते हैं विकास के क्षेत्र में। तो उपर्युक्त सभी यानी कि शारीरिक, मानसिक और सामाजिक, ये तीनों ही जो है क्षेत्र विकास से संबंधित होते हैं बाल विकास के अंतर्गत। नेक्स्ट आइए अगले प्रश्न पे आते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, ये प्रश्न भी कई बार परीक्षा में आया हुआ है। हरलॉक के अनुसार शैशवावस्था है। हरलॉक के अनुसार शैशवावस्था कौन सी है या कब की है? पहला ऑप्शन है जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था, दूसरा ऑप्शन है जन्म से दो सप्ताह तक की अवस्था, तीसरा ऑप्शन है गर्भधारण से दो सप्ताह की अवस्था और चौथा ऑप्शन है गर्भधारण से दो वर्ष तक की अवस्था। तो इसका सीधा सीधा यदि हम लोग आंसर देखने का प्रयास करें तो जन्म से लेकर के जो ए ऑप्शन दिया हुआ है, जन्म से लेकर के दो वर्ष तक की अवस्था, इसको यदि हम लोग समझने का प्रयास करें तो हरलॉक के अनुसार जो है जन्म से दो सप्ताह तक की अगर हम लोग बात करें तो इसको इन्होंने शैशवावस्था कहा और तीसरे सप्ताह से दो वर्ष की जो अवस्था है इसको इन्होंने बचपनावस्था कहा। ठीक है, ये दो पॉइंट जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। फर्स्ट पॉइंट ये है, सेकंड पॉइंट ये है। तो जन्म से लेकर के दो सप्ताह, दो वर्ष की जब हम लोग बात करते हैं तो उसमें तो उन्होंने दो भाग कर दिए। तो जन्म से लेकर दो वर्ष तक की अवस्था, तो ये तो फिर हमारा करेक्ट होगा ही नहीं, क्योंकि हरलॉक के अनुसार हम शैशवावस्था की बात कर रहे हैं। तो जन्म से लेकर के दो वर्ष तक की अवस्था की बात कर रहे हैं, तो ये तो यहाँ पे होगा ही नहीं, क्योंकि दो वर्ष तक की अवस्थाओं को भी उन्होंने दो भागों में विभाजित कर दिया।
दूसरा ऑप्शन है जन्म से लेकर के दो सप्ताह तक की अवस्था। तो यस, अभी हम लोगों ने देखा है कि जन्म से लेकर के दो सप्ताह तक की अवस्था को शैशवावस्था उन्होंने कहा और तीसरे सप्ताह से लेकर के दो वर्ष तक की जो अवस्था है उसको उन्होंने बचपनावस्था के नाम से संबोधित किया। तीसरा ऑप्शन आते हैं गर्भधारण से दो सप्ताह तक की अवस्था। तो यदि हम इस अवस्था को भी समझना चाहें तो हरलॉक के अनुसार इसके दो भाग वो विभाजित कर सकते हैं या उनके अनुसार ये दो भागों में जा सकता है। पहला भाग क्या हो सकता है? पहला भाग है आपका गर्भधारण से जन्म, क्या होगा? गर्भावस्था। और वापस दूसरा हम आते हैं तो जन्म से दो सप्ताह क्या होगा? शैशवावस्था। ठीक है, तो दो अवस्थाएं यहाँ पे आ रही हैं, तो ये ऑप्शन भी हमारा जो है वो सही नहीं होगा। तीसरा, गर्भधारण से दो वर्ष तक की अवस्था, यदि इसको भी आप समझने का प्रयास करें तो यहाँ पे हम लोग जो है इसको तीन रूपों में देख सकते हैं। ये जो गर्भधारण से दो वर्ष तक की अवस्था है ये तीन पार्ट्स में जाएगी। सबसे पहले तो गर्भावस्था, मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं, अभी मैंने आपको समझाया है गर्भधारण से लेकर के जन्म तक। देन शैशवावस्था, अभी हम लोगों ने पढ़ा कि जन्म से लेकर के दो सप्ताह तक की अवस्था, और तीसरा बचपनावस्था जो तीसरे सप्ताह से आरंभ होकर के दो वर्ष तक चलता है। तो चाहे हम एक एक ऑप्शन का एनालिसिस करके इस प्रश्न के उत्तर को ढूंढने का प्रयास करें या फिर सीधा फैक्ट के ऊपर, यदि फैक्ट हमारा रेडी है और हमें पता है कि पर्टिकुलरली शैशवावस्था कब से कब तक होती है, तो हम सीधा भी जो है यहाँ पे इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। नहीं तो इस तरीके से हम लोग इसको खंडों में बांट करके एक एक ऑप्शन के हिसाब से इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। जन्म से दो वर्ष तक नहीं हो सकता क्योंकि इस बीच में जो है यहाँ पे आप देख रहे हैं दो अवस्थाएं जो है वो आई हैं। दूसरा हम आते हैं जन्म से दो सप्ताह तक की अवस्था, तो यस ये शैशवावस्था है। तीसरे में हम आते हैं गर्भधारण से लेकर के दो सप्ताह तक, तो अगेन यहाँ पे भी दो अवस्थाएं दिख रही हैं। गर्भधारण से दो वर्ष तक की अवस्था में आते हैं तो यहाँ पर तीन अवस्थाएं जो है वो विकास के क्रम में जो है वो देखा जाता है हरलॉक के अनुसार। तो इस हिसाब से जो हमारा ऑप्शन है वो बी क्या होगा, करेक्ट होगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट आइए अगला प्रश्न।
विकास की प्रक्रिया के मुख्य रूप हैं। जो विकास हैं उनके जो डेवलपमेंट के जो प्रोसेस होते हैं, बेसिकली जो डेवलपमेंटल प्रोसेस हैं उनके मुख्य रूप क्या होते हैं, यानी कि उनके मुख्य रूप क्या होते हैं। ऑप्शंस में आते हैं हम लोग, ए आकार एवं अनुपात में परिवर्तन, जो साइज है, साइज और साइज के अकॉर्डिंग जो प्रपोर्शंस हैं उन प्रपोर्शंस में चेंजेस आना, ठीक है। बी पुरानी रूपरेखा में परिवर्तन, जो हमारी पुरानी रूपरेखाएं चली आ रही हैं उनमें भी किसी तरीके का परिवर्तन। नए गुणों की प्राप्ति, विभिन्न प्रकार से जितने भी नवीनतम गुण हैं जब बच्चा उसकी प्राप्ति करता है तो वो। और डी ऑप्शन आ रहा है उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पे हम एक एक ऑप्शन की बात करते हैं। विकास की प्रक्रिया के मुख्य रूप हैं, जो विकास की प्रक्रियाएं हैं बालक के अंदर उनमें आकार और अनुपात में परिवर्तन आता है। जी हाँ, बिल्कुल आपने पढ़ा है इस चीज को कि विकासात्मक जो प्रक्रियाएं होती हैं उनमें जो बालक है उसका जो आकार है और उसके आकार के जो विकास के जो अनुपात हैं उनमें क्या होता है, परिवर्तन आता है। पुरानी रूपरेखा में परिवर्तन, जो ट्रेडिशनल या ओल्ड जो उसका पैटर्न होता है उन पैटर्न्स में भी कहीं ना कहीं समय के हिसाब से आकार के अनुसार और उसके अनुपात के अनुसार परिवर्तन देखा जाता है और आगे चल के विभिन्न अवस्थाओं के अनुसार भी ये परिवर्तन होते रहते हैं। नए गुणों की प्राप्ति, अलग-अलग आयु वर्ग में जैसे बच्चा बढ़ता रहता है, जिस प्रकार से जो है वो अपने वृद्धि और विकास की तरफ अग्रसर होता है, उस वृद्धि और विकास की प्रक्रियाएं में विभिन्न प्रकार के जो है नए-नए गुणों को जो है वो सीखता है, प्राप्त करता है और उनका प्रयोग भी करता है। तो प्रश्न है विकास की प्रक्रिया के मुख्य रूप हैं, तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है वो इस प्रश्न के लिए करेक्ट होगा। ये सभी जो है वो प्रक्रिया के मुख्य रूप होते हैं। इस प्रकार से आज की प्रश्नोत्तरी में बाल विकास से संबंधित कुछ पांच प्रश्नों को, जी हाँ बिल्कुल, पांच प्रश्नों को हम लोगों ने सॉल्व करने का प्रयास किया, उनके सही आंसर्स को जानने का प्रयास किया। इसी तरीके से जो है वो प्रश्नों की श्रृंखलाएं लेकर के समय-समय पर मैं आपके बीच में आती रहूंगी और विभिन्न परीक्षाओं के जो है वो तिथियों की घोषणा आपके सामने आती जा रही हैं, होती जा रही हैं और तिथियां चूंकि निर्धारित हो चुकी हैं, लमसम आपको पता है कि लगभग इस तिथि तक, इस समय तक आपकी परीक्षाएं संभावित हो सकती हैं। तो अब आप अपनी तैयारी को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग कीजिए। थोड़ी सी जो शिथिलताएं आपके शरीर के अंदर थीं, आपके मस्तिष्क के अंदर थीं, अब थोड़ा सा उनसे निकल करके उनको स्फूर्तिवान बनाने की आवश्यकता है। तो आप उनको स्फूर्तिवान बनाएं और अच्छी नई ऊर्जा, नए साहस और नए उत्साह के साथ जो है आप अपने अध्ययन को आरंभ करें। किसी भी तरह की कोई समस्या यदि आपको पढ़ाई से संबंधित, आपकी प्रतियोगी परीक्षा से संबंधित आती है तो आप बेहिचक मुझे इस नंबर पे कॉल कीजिए और किसी भी तरीके की समस्या के लिए मैं हमेशा आप लोगों के तैयार हूँ उसको सॉल्व करने के लिए।
यदि पढ़ाई से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, आपके कोर्स से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, किसी मटेरियल से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, तो आप ज़रूर मुझसे संपर्क कर सकते हैं। आगे फिर मैं इसी तरीके के प्रश्नों को लेकर आती रहूँगी। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और ज़बरदस्त रहिए। Thank you so much.